सब्सक्राइब कीजिए मेरे स्मार्ट निटिंग यूटूब चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए मेरी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए क्योंकि बिल्कुल फ्री में हैं कि हलो फ्रेंड्स स्मार्ट निटिंग चैनल में आप सबका बहुत बहुत सभागत है चलिए फ्रेंड्स एक डिजाइन आज बनाते हैं स्वेटर डिजाइन है यह इसमें हमें जो चाहिए फंदे 4K मौल्टिपल फंदों में हमने यह डिजाइन बनाना है देखिए यह 4K मौल स्टेचे इसे ऐसे ही लेना है और चार फंदों को हमें उल्टा बनाना है वन टू थ्री फूर फूर स्टेचेज हमने ऐसे उल्टे बना लेने हैं अब आगे देखिए ये इस फंदे को छोड़के ये चार फंदों में डिजाइन बनेगा इस फंदे को छोड़के इस फंदे को हमें बनाना है तो आगे को पीछे करना है इस फंदे को हमें पहले बनाना है और इस फंदे को हमें बाद में बनाना है देखिए यह दो बन गे हमारे अब दूसरे दो कैसे बनाने है इस फंदे को यहां से पहले बनाना है यह देखिए बैक साइड से हम बैक साइड से हम इसे पहले बनाएंगे और फ्रंट साइड से पहले बाले को बाद में बनाएंगे धाङआ पीछे करके फिर से दूसरा फंदा हमने पहले बनाना है और पहले बाला हमने बाद में बनाना है ऐसे फिर से बैक साइड से हमें पिछला फंदा बनाना है और आगे बाला जो है बाद में आगे से बनाना है ये कैसे आएगा है ये पूरी रों हमें ऐसे ही कम्प्लीट करनी है चार फंदे उल्टे और आगे बाले चार फंदों में डिजाइन ये पीशे बाला फंदा ये देखिए पीशे से बनाना है और ये आगे बाला फंदा हमने आगे से बनाना ऐसे फिर से चार फंदे उल्टे फिर से बही पहले पीशे बाला फंदा बनाना है फिर आगे बाला फंदा बनाना है अब सेकंड जो है दो उन्हें हमने पीशे से पहला बनाना है और आगे बाला जो है आगे से बनाना है और लास्ट में हमारे पास चार फंदे बचेंगे वो उल्टे आएंगे और एक हमारा एजस्टिच है उसे हम ऐसे ही बना के कम्प्लीट करेंगी देखे फ्रेंट्स उल्टी साइड वाली जो हमारी सलाइना है वो सारी हमारी उल्टी ही बनेंगी देखे फ्रेंट्स जे उल्टी साइड वाली सोरी जे उल्टी साइड वाली जो रोज है हमारी जे जो उल्टे फंदे हैं इस तरफ से इस तरफ से हमारे चार फंदे सीधे बनेंगे इस तरफ से हमारे चार फंदे जो हैं सीधे बनेंगे और ये जो दिजाइन वाले फंदे हैं ये उल्टे बनेंगे चार फंदे उल्टे और चार फंदे सीधे बनाने हैं हमें ये चार सीधे आएंगे और आगे वाले चार फंदे उल्टे आएंगे देखिए ये डजाइन वाले 4 फंदे जो है वो उल्टी आएंगे उल्टी तरफ से और ये जो है वो सीधे आएंगे अब देखिए नेक्स ट्रो में हमने ये फंदा सीधा बनाना है और 4 फंदे फिर से उल्टे बनाने हैं 1, 2, 3, 4 फिर से धागा पीशे करना है यही वाला फंदा हमें यहां से लेना है और पहले बना लेना है और जो पहले वाला है उसे हमें बाद में बनाना है देखिए ऐसे फिर से वही पीशे वाला फंदा पहले बनाना है और आगे वाला फंदा बाद में बनाना है और चार फंदे हमारे फिर से उल्टे आएंगे फिर से ये वाला फंदा हमें पीशे वाला पहले बनाना है और आगे वाला बाद में बनाना है देखे ये दो फंदे जो है इन्हें हमने पीशे वाला फंदा जो है बाद वाला जो है पीशे से बनाना है ऐसे और इसे हमने आगे से बना लेना है, चार फंदे फिर से उल्टे आएंगे, फिर से यही रिपीट करना है, ऐसे ही करके हम यह जो डिजाइन बना रहे हैं, आप 3 टाइम बना लीजिए, चाहे 4 टाइम बना लीजिए, ऐसे ही करते हुए हमने इन ही लाइनों को रिपीट करना है, ऐसे हैसे ही, चाहे 4 टाइम बना लीजिए, चाहे 3 टाइम बना लीजिए, अब देखिए फ्रेंड्स, यह मैंने 3 टाइम जो है, 1, 2, 3 टाइम जो है, मैं चार फंदे जो हमें हमारे उल्टे थे इन में हमें डिजाइन बनाना ये देखिए इन चार फंदों में हमें डिजाइन बनाना है इस फंदे को हमें सीधा बनाना है पहले और इस फंदे को हमें बाद में बनाना जैसे पहले बनाया है यही डिजाइन अब यहां पे आएगा फिर इसे बैक साइड से लेना है और फर्स्ट वाले को फरंट साइड से लेना अब यहाँ पर हमारा जो है यह डिजाइन स्टार्ट होगा अब यह फंदे हमारे उल्टे आएंगे वान टू थ्री फूर धागा पीशे करके फिर यह फंदे हमारे बुने जाएंगे डिजाइन के तोर पे एक फंदा पीशे से बनाया बाद वाला फंदा जो है पीशे से बनाना है और पहले वाला फंदा हमें आगे से बनाना है फिर यह वाले फंदे हमारे उल्टे आएंगे और इन फंदों में डिजाइन बनेगा यह फंदा हमारा सीधा आएगा पहले बोना जाएगा और यह बाद में इसे हम पीशे से बनाएंगे और इसे हम आगे से बोनते हुए कंप्लीट करेंगे फिर 4 फंदे हमारे उल्टे आएंगे अब जिन फंदों पे डिजाइन है वो उल्टे बनेगे और जो उल्टे फंदे हैं उन पे डिजाइन ऐसा ही बनेगा ये फंदे उल्टे चार और इन फंदों पे डिजाइन कि ये फंदda पीशे से अब और इसे हम अगे से बनाएंगे अब देखे ये पे ये वegeस्ट से बनेगा और फ्रेंट साइल्ट से हमारा ऐसे बनेगा अब देखे जो डिजाइन वाले फंदे बोतो हमें उल्टे बनाने हैं और यह जो इस तरफ से उल्टे हैं उन्हें हमें सीधा बनाना है फिर से चार फंदे डिजाइन बाले आ गए इन्हें हमें उल्टा बनाना है फिर चार फंदे हमारे उल्टे आ गए इन्हें हमें राइड साइड से जो उल्टे दिख रहे हैं उन्हें रॉंग साइड से हमें सीधा बनाना है और ये फंदे हमारे उल्टे और ये सीधे चार फंदे फिर से उल्टे जो डिजाइन वाले फंदे हैं वो हमारे रॉंग साइड से उल्टे बनेंगे अब देखे राइड साइड में हैं फिर से ये ये बहुत सुंदर लगता है और बनाने में बहुत एजी हैड जाईजे अब देखे फिर से यहीं से एक फंदा बनाया और पहले बाला हमें बाद में बनाना है ये फंदा पहले बनाया पीशे वाला आगे वाला फंदा हमें बाद में बनाना है जो जैसे हमने यहां पर बनाया है वैसे ही हमें यहां पर बनाना है मतलब कि हमारे उल्टे फंदों पर डिजाइन आएगा अगली बार और जो डिजाइन बाले हैं उन में हमने उल्टे फंदे बना लेने हैं ऐसे ही करते हुए हमने ये पूरा अपने स्वेटर पे जा, कार्डिगन पे जिस किसी पे भी आप बना रहे हैं ऐसे ही करते हुए हमारा जो डिजाइन है वो complete होगा अब ये लाइने उल्टे आएंगी और यहाँ पे फिर से हमारा डिजाइन बनेंगा इस फंदे को बैक से बनाना है और इसको फ्रंट से बनाना है देखे एक तरीका में आपको और बता देती हूँ अगर आपको ऐसे नहीं पता चल रहा है तो देखे इन दो फंदों को निकाला इस फंदे को पहले लिया सलाई में इस फंदे को हमें ऐसे ही इस फंदे को पहले बना लिया और इस फंदे को बाद में बनाया अब यहां से भी ऐसे ही करना है इस फंदे को पीशे करना है इस फंदे को हमें इस फंदे को पीशे करना है और इस फंदे को आगे करना है पहले बना लिया और इसे बाद में बनाया तब भी हमारा डिजाइन जो है वो ऐसे ही कम्प्लीट होगा जैसे हम बना रहे हैं देखिए एक बर्फिर्ट से देख लिजिए इस फंदे को हमें पीशे लेके जाना है इसको आगे लेके जाना है इसको बाद में बनाना है देखिए यहां से इस फंदे को हम आगे लेके आएंगे और इस फंदे को हम पीशे लेके जाएंगे इसे पहले बुन लिया और इसे हमने बाद में बुन लिया और चार फंदे हमारे उल्टे आएंगे और यहां से फिर से हमें डिजाइन बनाना है यहां पे चार फंदों पे इस फंदे को बाद में बनाएंगे देखे पीशे बाला फंदा हमने पहले बनाना है और आगे बाला बाद में ऐसे ही करते हुए हमारा जो डिजाइन है वो complete हो जाएगा आप ऐसे ही करते हुए इन चार उल्टे फंदों पर डिजाइन आएगा और डिजाइन बाले फंदों को हम उल्टा बना करके complete करेंगे thank you very much